नमस्कार, स्वागत है आपका INN24 पर। आपके साथ मैं हूं प्रीति सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर।
राज्य में अब पत्रकार भी असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। देश के चौथे स्तंभ कहे जाने वाले पत्रकारों की जान बचाने वाला कोई नहीं है। कब किस पर जानलेवा हमला हो जाए पता नहीं। ऐसा ही एक मामला बिरनी प्रखंड के चरगो निवासी प्रभात मंत्र समाचार पत्र सह राजनामा के पत्रकार सुनील वर्मा को हथियारों से लैस नकाबपोश अपराधियों ने गोली मार दिया, जिसमें सुनील वर्मा गंभीर रूप से जख्मी हो गए हैं। स्थानीय निवासियों ने इलाज हेतु बिरनी स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया, जहां इलाज चल रहा है। जानकारी के अनुसार पत्रकार सुनील वर्मा दवाई की दुकान भी चलाते हैं। घटना रविवार की शाम लगभग छह बजे की है, जब श्री वर्मा अपनी दवाई दुकान में बैठे हुए थे। उसी वक्त तीन नकाबपोश अपराधी आए, जिनमें एक अपराधी बाइक स्टार्ट कर खड़ा था, जबकि दो अपराधी ने दवाई की दुकान में घुसकर सुनील वर्मा को गोली मार दिया। सुनील वर्मा जब तक कुछ समझ पाते तब तक दोनों हमलावर फरार हो चुके थे। उक्त परिघटना के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में प्लस टू उच्च विद्यालय पलौजिया से बिराजपुर चौक और पुनः बिराजपुर चौक से प्रखंड मुख्यालय तक प्रतिवाद मार्च निकाला गया, जिसमें Jharkhand सरकार और बगोदर विधानसभा के गठजोड़ विधायक के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। प्रतिवाद मार्च अंत में प्रखंड मुख्यालय बिरनी गेट के सामने एक सभा में तब्दील हो गया, जहां वक्ताओं ने कहा कि Jharkhand सरकार में अपराधियों का मनोबल अत्यधिक बढ़ गया है। Jharkhand में आज कोई भी सुरक्षित नहीं है। मौके पर भारतीय जनता पार्टी के सैकड़ों नेता कार्यकर्ता उपस्थित हुए। ऐसा नहीं है कि इस तरह के हमले पहली बार हुए हैं। अभी हाल ही में रांची में बैजनाथ महतो पत्रकार पर हुए जानलेवा हमले में उनकी मौत हो गई। इससे साफ पता चलता है कि राज्य सरकार और प्रशासन पत्रकारों को सुरक्षा देने में विफल हो रही है। अगर इस तरह से पत्रकारों पर हमले होते रहे तो संविधान के चौथे स्तंभ कहे जाने वाले मीडिया खतरे में आएगी और दबंगों का राज आ जाएगा। वहीं कुछ पत्रकारों का कहना है कि प्रशासन अविलंब दोषियों को गिरफ्तार कर कार्यवाही करने के साथ-साथ पत्रकारों की सुरक्षा की गारंटी दे, अन्यथा हम आंदोलन के लिए बाध्य होंगे।
जो प्रतिवाद मार्च निकाले, ये प्रशासन को चेतावनी के रूप में हम लोग प्रतिवाद मार्च निकाले, क्योंकि कल शाम साढ़े छः बजे सुनील वर्मा पर कुछ आपराधिक किस्म के लोग गोली चलाया, जानलेवा हमला करने के नियत से, हत्या करने के नियत से गोली चलाया, लेकिन बाल बाल सुनील वर्मा बचे। वो भारतीय जनता पार्टी के सच्चे सिपाही हैं हैं और भारतीय जनता पार्टी सुनील वर्मा के को कांड लेकर आज प्रतिवाद मार्च निकाल के प्रशासन को चेतावनी दिया, Jharkhand सरकार को चेतावनी दिया, यहाँ के पुलिस प्रशासन को चेतावनी दिया कि आ, सुनील वर्मा के हमलावर को अविलंब गिरफ्तार कर जेल भेजने का काम करें, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी चरणबद्ध आंदोलन करेगी और प्रशासन को बाध्य करेगी कि सुनील वर्मा पर जो गोली चलाया है लोग, उसको हर हालत पर 24 घंटा के अंदर गिरफ्तार कर जेल भेजने का काम करें।